आप सभी का मेरे इस चैनल में फिर से स्वागत है। आज का हमारा विषय है मंगल। सूर्य और चंद्रमा के बाद मंगल को महत्ता दी गई है। मंगल ग्रह को लेकर कई भ्रांतियाँ भी फैलाई गई हैं। इसको सबसे क्रूर ग्रह की उपाधि दी गई है। मंगल आक्रामक है ऐसा कह कह कर लोगों को भयभीत और गुमराह किया गया है। मंगल को शांत करने के नाना प्रकार के उपाय दुकानों में बिकते हैं और हमारे भीतर के इस भय पर आधारित कई सारे व्यापार फल फूल रहे हैं। मंगल का अर्थ है शुभ, जैसे शुभ कार्य करना। सवाल तो यह उठता है कि जिस ग्रह का नाम ही मंगल है, भला वो कैसे क्रूर और नुकसानदायक हो सकता है? तो फिर मंगल है क्या? जहाँ सूर्य आत्मा है, वहीं चंद्रमा मन है। मन के दो पहलू हैं। एक राहु, जो हमें बाहरी दुनिया की ओर आकर्षित करता है, बाहरी संसार में भ्रमित करता है और हमारे भीतर मोह, लगाव यानी अटैचमेंट पैदा करता है। और दूसरा केतु, जो हमारे अंदर आसक्ति, वैराग्य, विरक्ति यानी डिटैचमेंट पैदा करता है। केतु हमारे अंतर्मन पर वास करता है और हमारी सोच को प्रभावित करता है, हमारी सोच को गाइड भी करता है। आपने देखा होगा कि कई लोग आसानी से थक जाते हैं और कुछ लोगों के अंदर तो स्फूर्ति ऐसे भरी होती है जैसे ज़मीन में मिट्टी पत्थर। कहने का मतलब है कि ये लोग कभी नहीं थकते। वैदिक काल के ऋषि मुनियों ने देखा कि एक ही जाति कुनबे के लोग, जिनका रहन सहन, खान पान और दिनचर्या सब कुछ एक सा है, उन्हीं में से कुछ तो ऊर्जा से भरे होते हैं और कई सारे हर समय थके बुझे से दिखाई देते हैं। इन ऋषि मुनियों ने यह भी पाया कि किसी व्यक्ति के भीतर की एनर्जी उसकी जन्म कुंडली में मंगल की स्थिति से सहसंबंधित है, मतलब कोरिलेटेड है। उन्होंने यह भी पाया कि एक ही व्यक्ति के भीतर अलग-अलग महीनों में अलग-अलग ऊर्जा का स्तर दिखाई देता है। यह ऊर्जा मंगल ग्रह के राशि और नक्षत्र बदलने के साथ-साथ घटती बढ़ती पाई गई। इस ऊर्जा या एनर्जी को ही मंगल नाम दिया गया। मंगल के बिना यानी एनर्जी के बिना प्रगति या समृद्धि संभव नहीं है। यही कारण है कि वैदिक काल के ऋषि मंगल को सबसे शुभ ग्रह मानते थे। यहाँ तक कि राशि चक्र का पहला चिन्ह यानी मेष राशि, इसका स्वामी भी मंगल ही है। मंगल ग्रह हमारे भीतर की ऊर्जा निर्धारित करता है। हमें कोई भी क्रिया करने के लिए एनर्जी चाहिए और वो भी दो तरह की एनर्जी, एक शारीरिक स्ट्रेंथ और दूसरी भावनात्मक यानी इमोशनल स्ट्रेंथ। ज्योतिष में स्ट्रॉन्ग मंगल का अर्थ है फिजिकल और इमोशनल स्ट्रेंथ में तालमेल, और वीक मंगल का मतलब है फिजिकल और इमोशनल स्ट्रेंथ में इम्बैलेंस। जैसे कि स्ट्रॉन्ग फिजिकल स्ट्रेंथ लेकिन वीक इमोशनल स्ट्रेंथ, या फिर वीक फिजिकल स्ट्रेंथ और स्ट्रॉन्ग इमोशनल स्ट्रेंथ, या फिर वीक इमोशनल और वीक फिजिकल स्ट्रेंथ। अगर मंगल वीक है यानी अगर इमोशनल या फिजिकल स्ट्रेंथ या दोनों की कमी है तो जातक जल्दी थक जाता है, सारे टाइम थका थका सा रहता है, सुस्त रहता है, काम करने और मेहनत करने से बचता है, ज़्यादा समय दूसरों की बुराई करने में व्यर्थ गंवा देता है और हमेशा दूसरों को और परिस्थितियों को दोष देता रहता है। वहीं स्ट्रॉन्ग मंगल यानी balanced emotional and physical strength वाला व्यक्ति हमेशा विजयी होता है। जिस काम को करता है उसे बढ़िया तरीके से करता है, हमेशा सफल और विजयी रहता है। खुद तो खुश रहता ही है, अपने परिजनों को भी उत्साहित करता रहता है। इस तरह के लोग समाज के वास्तविक प्रतीक साबित होते हैं। शायद इसीलिए मंगल को सेनापति का दर्जा भी दिया गया है। सेनापति स्ट्रांग तभी होता है जब वो फिजिकली और इमोशनली बैलेंस्ड हो। आपका मंगल वीक है या स्ट्रांग, यह जानने के लिए आपके पास कुंडली होनी ज़रूरी नहीं है और न ही किसी ज्योतिष को कुंडली दिखाने की ज़रूरत है। अगर कोई व्यक्ति कार्य करने से जी चुराता हो, मेहनत करने से बचता हो, पर निंदा में रुचि लेता हो, दूसरों का सहारा लेने में एक्सपर्ट हो, परिजनों की मुसीबत के टाइम गायब हो जाता हो, परिस्थितियों को दोषी ठहराता हो या फिर हर वक्त सुस्त रहता हो, देर में उठता हो, आराम पसंद हो, हर काम को ऐसे करता हो जैसे कोई बवाल काट रहा हो, चिड़चिड़ा ऐसा रहता हो, हर किसी से सदा चिढ़ा हुआ रहता हो और उसको प्रोक्रेस्टिनेट करने की आदत हो, तो जान लीजिए कि ऐसे व्यक्ति का मंगल वीक है और उसके भीतर इमोशनल और फिजिकल एनर्जी बैलेंस नहीं है। मंगल एक फेयरी प्लेनेट है, इसका तत्व अग्नि है। जहां यह अग्नि तत्व की मेष राशि का स्वामी है, वहीं यह जल तत्व की वृश्चिक राशि का भी लॉर्ड है। यानी एक तरफ फिजिकल एनर्जी तो दूसरी तरफ इमोशनल एनर्जी। आपकी ज़िंदगी में मंगल का प्रभाव जानने के लिए आइए उसकी दृष्टि या एस्पेक्ट्स को समझ लेते हैं। मंगल की तीन दृष्टियां होती हैं। पहली दृष्टि से ये आपकी कुंडली में जहां भी बैठा हो वहां से चौथे घर को देखता है, दूसरी दृष्टि से सातवें घर को और तीसरी दृष्टि से ये आठवें घर को देखता है। ज्योतिष में घरों को देखने का अर्थ यह है कि वह आपकी कुंडली में जहां कहीं भी बैठा हो वहां से चौथे, सातवें और आठवें घरों द्वारा रिप्रेजेंट किए गए लाइफ के एस्पेक्ट्स को प्रभावित करता है। इसमें गौरतलब यह है कि इसकी चौथी दृष्टि फिजिकल एनर्जी है और आठवीं दृष्टि इमोशनल एनर्जी है और सातवीं दृष्टि आपकी कुंडली के मुताबिक इसकी कंबाइंड फिजिकल और इमोशनल एनर्जी का रिजल्टेंट स्ट्रेंथ है। अगर आपकी जन्म कुंडली में इसकी एनर्जी बैलेंस्ड है तो यह तीनों घरों पर बढ़िया असर डालेगा और अगर इसकी एनर्जी बैलेंस ना हो तो इसका असर नुकसान ही पहुंचाएगा। हालांकि अगर यह आपकी कुंडली में कमज़ोर यानी इम्बैलेंस हो तो यह न समझें कि यह आपकी पूरी लाइफ में कमज़ोरी रहेगा और आपको परेशानी करता रहेगा, और अगर यह आपकी जन्म कुंडली में स्ट्रांग था तो यह न समझें कि यह सदा स्ट्रांग ही बना रहेगा। वैदिक शास्त्रों में इस बात का उल्लेख किया गया है कि यह संसार कर्म प्रधान है और आप अपने कर्म से मंगल को वीक या स्ट्रांग बना सकते हैं। आपकी जन्म कुंडली आपके गाइडेंस के लिए है। वैदिक ज्योतिष की सहायता से आप यह जान सकते हैं कि आपकी कुंडली में मंगल स्ट्रांग है या वीक, यानी अगर यह वीक है तो क्या इसका वाटर एलिमेंट बैलेंस करना है या फायर एलिमेंट। दूसरे शब्दों में अगर इसमें फिजिकल एनर्जी यानी फायर अत्यधिक है तो आपको वाटर एलिमेंट बढ़ाना पड़ेगा और अत्यधिक फिजिकल एनर्जी को क्रिएटिवली डिसिपेट करना पड़ेगा। वैसे ही अगर इमोशनल एनर्जी यानी वाटर एलिमेंट की अधिकता हो तो फायर एलिमेंट बढ़ाना होगा और वाटर एलिमेंट यानी इमोशनल एनर्जी को उपयोगी तरीके से प्रयोग में लाना पड़ेगा। क्योंकि मंगल आपके भीतर की एनर्जी है, अमूमन यह देखा गया है कि मंगल का फायरी साइंस में होना, जैसे मेष, सिंह या वृश्चिक राशि में होना, इसमें फायर एलिमेंट यानी फिजिकल एनर्जी बढ़ा देता है। वैसे ही मंगल का वाटरी साइंस जैसे कर्क, मकर और मीन राशियों में होना, इसमें वाटर एलिमेंट यानी इमोशनल एनर्जी बढ़ा देता है। इसके अलावा पहले, चौथे, सातवें, आठवें और बारहवें घरों में मंगल अत्यधिक फायरी हो जाता है और दूसरे, पाँचवें, दसवें और ग्यारहवें घरों में अत्यधिक वाटरी। हालांकि कुंडली में केवल मंगल की पोजीशन के आधार पर मंगल के बारे में कुछ खास नहीं जाना जा सकता है। इसका स्ट्रॉन्ग या कमज़ोर होना इस पर भी निर्भर करता है कि मंगल की बुध और चंद्रमा के साथ किस तरह की युति है। वो इसलिए क्योंकि जहां आपका गोल चंद्रमा यानी आपका मन सेट करता है, वहीं इस गोल को अंजाम देने में बुध यानी कि आपकी कॉग्निटिव एबिलिटी भी मुख्य भूमिका निभाती है। लेकिन गोल सेट करने और आपकी कॉग्निटिव एबिलिटी के बीच की कड़ी आपके भीतर की एनर्जी है। यूं तो मंगल को शांत करने के लिए सैकड़ों उपाय बाजार में उपलब्ध हैं। मुमकिन है कि आपने कई तरीके आजमाए भी होंगे और कुछ खास फायदा नहीं हुआ होगा। वो इसलिए है क्योंकि मंगल एक अर्थी प्लेनेट है और उसकी प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन भी सांसारिक ही होता है और सिंपल भी। मंगल का वीक होना यानी एनर्जी का बैलेंस न होना, इस सबको सुधारना आपके हाथ में है। कोई भी मिस्टीरियस बाहरी फोर्स मंगल को स्ट्रांग बनाने में आपकी मदद नहीं कर सकती है। यदि आपका मंगल अत्यधिक फायरी है तो इसका एकमात्र सॉल्यूशन यही है कि आप इस अत्यधिक एनर्जी को चैनलाइज कीजिए, इसको डिसिपेट कीजिए, फिजिकल एक्टिविटी कीजिए, पब्लिक सेवा कीजिए। भोर से सांझ तक कुछ न कुछ ऐसा करते रहें जिसमें शारीरिक मेहनत इन्वॉल्व हो। साथ ही इस एनर्जी को अपने रिलेशनशिप से दूर रखें। और अगर आपका मंगल अत्यधिक वाटरी है तो मंगल की फिजिकल एनर्जी को बढ़ाएं। सुबह जल्दी उठें, सुबह शाम कंपलसरीली व्यायाम करें, कोशिश करें कि ज़्यादा समय खड़े रहें या चलते रहें, बैठ के समय न काटें, दिन में बिल्कुल न सोएं, अपने घर को नित्य साफ करने की आदत डालें, खास तौर पर किचन, हिडन स्पेसेस और बाथरूम। कमज़ोर मंगल की प्रॉब्लम्स एक महीने में आपको गायब होती दिखेंगी। रेजिस्टेंस एक्सरसाइजेज करने मात्र से ही आपको फ़र्क महसूस होने लगेगा। इमोशनल एनर्जी को लेकर हमेशा सतर्क रहें, इसे कभी भी अपने पर हावी न होने दें। वाटर एलिमेंट की अधिकता सुस्ती, उदासी, क्रोध, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन टाइप की भावनाओं को बढ़ावा देती है।
मंगल कर्क राशि में नीच और मकर राशि में उच्च होता है। इसको लेकर भी कई गलतफहमियां प्रचलित हैं, खास तौर पर नीच राशि को लेकर। यानी लोगों में इस बात को लेकर काफ़ी भय है कि कर्क राशि में मंगल का नीच होना अशुभ है, अनिष्ट घटनाओं का कारक है। मंगल का नीच राशि में होना केवल इस बात का सूचक है कि जातक ने पूर्व जन्मों में कुछ ऐसे कर्म किए हैं कि वर्तमान जीवन में उनको मंगल को लेकर कुछ खास सावधानी बरतनी पड़ेगी। अपने भीतर की एनर्जी को बैलेंस करने के लिए उन्हें हर समय सजग रहना होगा, अलर्ट रहना पड़ेगा। वहीं अगर मंगल आपकी उच्च राशि यानी मकर में हो तो इसका मतलब है कि पिछले जन्मों में आपने मंगल से रिलेटेड कोई भी दुष्कर्म नहीं किया है, कि पिछले जन्म में आपका मंगल जिस स्तर तक आपने अपने कर्मों से पहुंचा दिया था उसका उसी लेवल पर कंटिन्यूएशन उचित है। इस जन्म में आपको मंगल से संबंधित कोई भी परिवर्तन या मेहनत नहीं करनी है। कुछ लोगों की जन्म कुंडली में मंगल वक्री होता है। वक्री मंगल का मतलब है कि मंगल से रिलेटेड उनके कुछ कार्मिक ऋण पिछले जन्मों से बकाया चले आ रहे हैं, कुछ उद्देश्य अधूरे रह गए हैं, मंगल से रिलेटेड कुछ अनफुलफिल्ड पर्पस पिछले जन्मों से लंबित हैं कि मंगल से जुड़ी ऊर्जा पूरी तरह से एक्सप्रेस या मैनिफेस्ट नहीं हो पा रही है। मंगल से जुड़े कर्म संबंधी पाठ पिछले जन्मों में ठीक से नहीं सीखे गए थे और वर्तमान जीवन में इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। अगर आपकी जन्म कुंडली में मंगल वक्री हो तो इसको इस तरह से समझें कि एक बार आपको पुनः मौका दिया गया है कि आप वर्तमान जन्म में मंगल से जुड़े अधूरे कार्य पूरे कर लें, मंगल से संबंधित जिम्मेवारियां इस जन्म में पूरी तरह से निभाएं, मंगल से रिलेटेड पिछले जन्मों के ऋण चुका दें। यह संभव है कि जातक को साहस, आत्मदृढ़ता या आत्मपुष्टि से संबंधित सबक अभी भी सीखना बाकी हो। उन्हें अपनी इच्छाओं को व्यक्त करने या दृढ़तापूर्वक कार्रवाई करने में चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। उन्हें यह सीखने की ज़रूरत है कि अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए मंगल की ऊर्जा को अपने जीवन में कैसे संतुलित और एकीकृत किया जाए। संभव है कि वे पिछले जन्मों में मंगल ग्रह से जुड़ी अपनी जिम्मेदारियों से भाग गए हों, विशेषकर अपने छोटे भाई बहनों या अचल संपत्ति से संबंधित जिम्मेदारियों से। कारण जो भी हो, वक्री मंगल के दुष्परिणामों को ठीक करने का एक खास उपाय है कि आप अपने छोटे भाई बहन का ख्याल रखें और उनकी अच्छी देखभाल करें, भले ही वो असभ्य या दुष्ट प्रवृत्ति के भी क्यों ना हो। बस याद रखिए कि आपको ऋण चुकाना है और जब तक यह लंबित रहेगा आप अनावश्यक कष्ट झेलते रहेंगे। नाना प्रकार की अड़चनें आपके रास्ते में बाधा बनकर खड़ी होती रहेंगी। आशा है कि आपको इस जानकारी से लाभ होगा। अपने व्यस्त कार्यक्रम से कुछ पल निकालने के लिए धन्यवाद। नवीनतम वीडियो और संसाधनों से अपडेटेड रहने के लिए कृपया सब्सक्राइब करें और इस चैनल को शेयर करके हमारी मदद करें। हमेशा की तरह मैं आपसे जल्द ही मिलूंगा।